विदेश मंत्री डॉक्टर एस चैशंकर और मालदीव के विदेश मंत्री अब्दुल्ला शाहिद के बीच वीडियो कॉंफरेंस के माध्यम से हुई एक बैठक के बाद यह गोशना की गई है कि भारत सरकार मालदीव को एक विद्धिय पैक्टिव जिसमें 10 करोड डॉलर का अनुदान होगी और 40 करोड डॉलर की नई लाइन ओफ क्रेडिट होगी इसके अलावा 25 करोड डॉलर की एक अलग सहायता पर भी बात हुई है इस पर खुशी जाहिर करते हुए प्रधानवंत्री नारेंद्र मोधी के साथ मालदीव के डॉलर की भार्धी सहायता प्राप्त हुई उन्होंने स्क्वीट में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोधी और भारत की चंता को शुक्रिया भी अदा किया प्रधानमंत्री मोधी ने भी इसका जवाब दिया है प्यम मोधी ने कहा कि भारत को बीड 19 महामारी के आर्थिक भारतिय विदेश मंत्राले ने भी प्रस रिलीज में कहा है कि यह मालदीव में सबसे बड़ा इंट्रास्ट्रक्चर परियोजना होगी जो पड़ोसी द्वीपो विलिंगली थिलफुशी और गुलही फाहूं के साथ माले को जोड़ती है दोनों देशों के विदेश मंत्रियों ने इस बात पर संतुष्ट्री जाहिर की कि दोनों देशों की बीच रिष्टे गहरे हैं। के लिए नहीं देता। चाहे वो भुटान का हाइड्रो एलेक्ट्रिक प्लांट हो या अफगानिस्तान के संसत की इमारत का निर्माण। जबकि चीन जब सहायता देता है तो उसका उदेश होता है कि सहायता लेने वाले देशों को अपने चुंगल में फसाना। चीन के बारे में अकसर ये कहा जाता है कि वो देशों को कर्जों के जाल में फसा देता है जिससे देश बहार निकल नहीं सकते। मालदीव के पूर्वराश्रपती अब्दुल्ला यामीन के समय में मालदीव चीन का गहरा दोस्त बन गया था। श्रिलंका में महेंद्र राजपक्षे की सत्ता में वापसी चीन के लिए एक बड़ी खुश खबरी रही जबकि भारत के लिए एक चिंता जनक घटना। क्योंकि राजपक्षे अपने पहले काल में चीन के काफी निकट चले गए थे और उस समय श्रिलंका ने खुले तोर पर चीन की पियले नौसेना की पंडुब्बी की मेजबानी की थी और चीन के साथ पहले ही गहरे आर्थिक संबंद स्ताप्रित कर लिये थे अधिकतर के साथ अपने संबंदों को मोधी के पहले कारेकाल के दौरान काफी अच्छी तरह से संबाला था लेकिन अब बांगलादेश के साथ भी कठीनाईयों का सामना करना पड़ रहा है पाकिस्तान के साथ रिष्टों में खटास कोई नई बात नहीं लेकिन चीन और नेपाल के स दूसार अभी दी जाने वाली मदद के पीछे वजह मालदीव को महामारी के बुरे असर से बचाना है विदेश मंत्राले के मुताबिक भारत ने अब तक 64 देशों को 30.67 बिलियन डॉलर की मदद की है महामारी और लॉकडोन के बाद से भारत ने 90 देशों को दवाईयां और दूसरे मेडिकल उतकरण पहुँचाए हैं इन देशों में मालदीव भी शामिल है यह भी पूरा अंदाजा है कि मालदीव और उनकी चुने हुए नेता बुद्धिमान होंगे और हमारी विदेश नीती और हमारे निकर्तम सहीयोगियों और पडूसों के साथ हमारे पेज को भी लाइक करें नमस्कार